बिल्कुल ठीक होंगे अल्ला का शूकर है हम भी बिल्कुल ठीक हैं आज हम बनाने लगे हैं कलब सेंड्विच और इसको बनाने के लिए हमें जिन जिन चीजों की जरूरत है यह मैं आपको साथ सब बताती जाओंगी सबसे पहले हम एक बॉल लेंगे अपनी फिलिंग क्यार क ली है यह मेने बॉइल टीटिकन लिए लेएं बॉनरस चिकन लेकर इसको मैंने बॉ enfermed कर लिया है और श्रुड कर लिए इसको बॉइल हचार म डालेंगे तू टेबल स्पून तू या थ्री टेबल स्पून इसके बाद हम हाफ टेबल स्पून मस्टर्ड पेस डालेंगे जोके किसी भी ब्रेंट का डाल सकते हैं और यहाँ जगह से मिल जाता है असानी से और अब हम इसमें डालेंगे चिली सॉस हाफ टेबल स्पून और साथ ही हम डालेंगे केचप वन टेबल स्पून और इसमें हम थोड़ी सी काली मिर्च चिकन को हमने बॉय करते हुए भी काली मिर्च टाले की इसलिए हम उसी हिसाफ से थोड़ी सी एड़ करेंगे और साथ ही थोड़ा सो सॉल्ट सॉल्ट पी हम में चिकन को बाड़ करते हुए डाला था अब स्टेस्ट और एक लसन का जवाब उसको मैंने कूट लिया इससे इसका टेस्ट ज्यादा अच्छा एगा अब हम इसको मिक्स कर लेते हैं इसको मिक्स कर लिया है यह मारी फिलिंग रेडि हो गी है अब हम अपनी दूसरी फिलिंग को रेडि कर लेते हैं क्लब सेंड़ीच बनाना बहुत ही असान है और यह बहुत ही मज़े के बनते हैं इसके लिए हम सबसे पहले तू टेबल स्पून मायोनीज लेंगे यह टी स्पून है मैं इसलिए बर बर के डाल रही हूं मायोनीज हो गई इसमें हम क्रीम एड़ करेंगे क्रीम मेरे पास नहीं है मैंने मलाई की क्रीम बना लिया है बलाई की इससे भी इसका टेस्क बहुत अच्छा आता है तू टेबल स्पून मैंने बलाई ले लिया है और साथ में हाफ टी स्पून चीनी अब हम इसको मिक्स करेंगे थोड़ा सा इसमें सॉल्ट डालेंगे इसको मिक्स कर लेंगे ताके हमारी चीनी जो है वो डिजॉल्व हो जाए यह देखें विजस्त मलाई और चीनी और मायोनीज को हमने मिक्स कर लिया अब इसके हम दर हम अपनी वेजिटेबल स्टालेंगे खीरा ले लिया थोड़ा सा टमाटर थोड़ा सा और साथ शिमला मिच यह भी थोड़ी सी और यह बंद गोगी यह भी अपने टेस्ट के मताबर इन सब चीजों को अब कम यह ज्यादा कर सकते हैं इसको मिक्स करेंगे अब इसमें हम चंद कत्रे लिमू के डालेंगे चंद कत्रे हम इसमें लेमन के डालेंगे लेमन जूस के यह भी हमारी फिलिंग रेडी होगी अब हम अपने सेंड्विच को असंबल कर लेते हैं मैंने तीन ब्रेट ले लियां नीचे वाले पर सबसे पहले हम मायोनीज लगाएंगे मायोनीज लगांके इसको हम सरे पर फला लेंगे अपने टेस्ट लेलिंग रखेंगेétais अपने टीस्ट के अमताब़क कम यह ज्यादा prominu रख सकते जब इसको डालने के बाद, इसके ओपर हम डालेंगे चिली गॉर्लिक सॉस, दूसरी ब्रेड हम इसके ओपर रखेंगे, इसके ओपर हम लगाएंगे पिनट बटर, वैसे तो मक्षन बटर लगा लिया जाएंगे, इसका टेस्क बहुत अच्छा आता है, इसके ओपर हम पिनट बटर लगा लेंगे, विसके ओपर हम अपनी रेजिटीबल वाली मिक्सर रखेंगे, जब भी हम वीडियो बनाने लगते हैं, हमारे तोत्य जहना पीछे से बोलना शुरू हो जाते हैं, इनको पता चल जाता है, कि गहर में अपकोई काम हो रहा है, इसके बाद हम अपनी तीसरी ब्रेड है उसको लेंगे, उसके ओपर भी हम थोड़ी सी मायमेज लगाएंगे, मायमेज लखाएंगे, मायमेज लखाके इसको भी ब्रेड पे हम अच्छी तरह फला लेंगे, और यह इसके ओपर रख लेंगे, अब हम इसकी साइडें काट लेंगे, छुरी हमारी बिल्कुल तेज होनी चाहिए, देखें वीवल्स मैंने इसकी साइडें काट लेंगे, अब हम इसको दर्म्यान में से काटेंगे, और हमारी छुरी तेज होनी चाहिए, इस पॉइंट पे और हम इसको ऐसे हाथ रखके, फ मैं आपको निजदीग करके दिखाती हूं यह रेखें इसकी लोगी यह अब खुले ना इसके लिए हम इसको तुटपीक लेकर वो इसके अंदर डाल देंगे क्लप सेंडवीच कितने मज़ीय और कितने खुबसूरत तचार हो आप यह इससे बनायें Jamie haaf पूआता तेस्ट में इंशाला अपने बच्चों को इसा बनाग के देजिएगा इंशालों को बहुत मजा आएगा और हम इनको अगोधी को टेस्ट करते यह बहुत ही मज़ेका बना है पीनट पिटल का भी टेस्ट आ रहे हैं हमारी वेजिटेबल का लेदा से टेस्ट आ रहे हैं दूसरी चिकन का लेदा इसका बहुत मज़े का फ्लेवर बना आप भी ऐसे ही बनाएगा अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो आप मेरे चैनल को लाइक करना शेयर करना सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को दबाना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा ताकि आपको मेरी आने वाली न् अलावी इस